नमस्कार, आज हम करेंगे वाक पाठ के प्रश्न उत्तर। तो आइए देखते हैं। पहला प्रश्न है, रस्सी यहाँ किसके लिए प्रयुक्त हुआ है और वह कैसी है? रस्सी यहाँ पर प्रयुक्त हुआ है मनुष्य की सांसों के लिए। वह कैसी है? कैसी है वह? वह बहुत ही कमजोर है कि सांसें न जाने कब रुक जाएं। तो रस्सी जो है बहुत कमजोर है और प्रयुक्त हुआ सांसों के लिए। दूसरा प्रश्न, कवित्री द्वारा मुक्ति के लिए किए जाने वाले प्रयास व्यर्थ क्यों हो रहे हैं? क्यों उसके जो वो प्रयास कर रही है बेकार जा रहे हैं? क्योंकि जिस तरह से कच्ची मिट्टी के बर्तन में रखा गया जल टपक कर थोड़ी ही देर में वो जो बर्तन है वो खाली हो जाता है, उसी तरह से जो जीवन है कवित्री का वह धीरे-धीरे समाप्त हो रहा है, धीरे-धीरे वह मृत्यु की ओर अग्रसर हो रही है, उसका जीवन व्यतीत हो रहा है, लेकिन फिर भी उसे प्रभु के पास जाने की राह दिखाई नहीं दे रही है। कवित्री का घर जाने की चाह से क्या तात्पर्य है? हमारा तीसरा प्रश्न है, घर यहाँ पर घर जाने की चाह का अर्थ है घर जाना यहाँ कवित्री ने बताया है कि उस प्रभु के पास जाने के लिए, क्योंकि जीवात्मा जब आती है तब भी वहीं से आती है और अंत समय में भी वहीं चली जाएगी। चौथा प्रश्न, भाव स्पष्ट कीजिए। इसमें आपको बताना है कि कवित्री इन पंक्तियों में क्या कहना चाहती है। जेब टटोली कौड़ी ना पाई, जब अंत समय उसके नजदीक आया और उसने अपनी जेब टटोली, जेब यानी जब उसने अपने अंतरात्मा में झांक कर देखा तो वहां पर उसे कौड़ी ना पाई, वहां पर उसे कुछ भी प्राप्त नहीं हुआ। कुछ भी यानी कोई भी उसके सत्कर्म। संसार में आकर के वो मोहमाया के बंधन में बंध गई और उस जाल से निकल नहीं पाई, और इसी बीच इन्हीं कामों में व्यस्त रहते हुए वो कोई सत्कर्म नहीं कर पाई, प्रभु को याद नहीं कर पाई। अगला है ख, खा खाकर कुछ पाएगा नहीं, ना खाकर बनेगा अहंकारी। इसमें कवित्री कहना चाहती हैं कि ये जो संसार है ये माया रूप है। यहाँ पर तो सांसारिक मोहमाया के बंधनों में इंसान फंस जाता है और यहाँ आकर इस संसार के जो उपभोग के जो साधन हैं उनमें लिप्त रहता है, नित नए व्यंजन खाने की उसकी इच्छा रहती है, लेकिन इस सब के बावजूद कुछ भी प्राप्त नहीं होता।
यदि ना खाकर बनेगा अहंकारी, यदि तू इन बाह्य में नहीं पड़ेगा कि ईश्वर को कैसे कैसे प्राप्त किया जाए और ईश्वर को प्राप्त करने के लिए यदि तुम व्रत करोगे, भूखे रहोगे, तब तुम क्या बन जाओगे? अहंकार, तब तुम घमंडी बन जाओगे। तुम्हारे मन में ये घमंड आ जाएगा कि मैं तो सभी इंद्रियों को वश में करने वाला हूँ, आत्म संयमी हूँ, महात्मा हूँ, तो इस तरह से तुम, तुम्हारे मन में घमंड आ जाएगा। अब हमारा अगला प्रश्न की तरफ हम चलेंगे। प्रश्न नंबर पाँच, बंद द्वार की सांकल खोलने के लिए Laldyad ने क्या उपाय सुझाया है? बंद द्वार की सांकल खोलने के लिए Laldyad जी ने कहा है कि अपना आत्मनिरीक्षण किया जाए, अपनी आत्मा के अंदर झांक कर देखा जाए कि आपने कौन-कौन से सत्कर्म किए हैं, कौन सी अच्छी बातें की हैं, जिन्हें देखकर आपको बंद द्वार की आपकी सांकल खुल जाए। सबसे पहला उपाय तो उसमें यही है कि अपना आत्मनिरीक्षण करें और अंतःकरण और बाह्यकरण की स्थिति का निग्रह करें, इंद्रियों पर संयम रखें, जिसके कारण मन रूपी जो द्वार है, मन रूपी जो किवाड़ बंद हुए हैं, उनकी सांकल खुल जाएगी, चेतना लौट आएगी। अगला प्रश्न, ईश्वर प्राप्ति के लिए बहुत से साधक हठ योग जैसी कठिन साधना भी करते हैं, लेकिन उससे लक्ष्य की प्राप्ति नहीं होती। यह भाव किन पंक्तियों में व्यक्त हुआ है? तो यह भाव हमारे कौन से वाक में प्रयुक्त हुआ है? तीसरे वाक में। इसमें आप तीसरा वाक की जो चार पंक्तियां हैं वो लिखेंगे। प्रश्न नंबर सात, ज्ञानी से कवित्री का क्या अभिप्राय है? ज्ञानी यहाँ उसे कहा गया है जो सांसारिक मोहमाया के बंधन में नहीं पड़ता, जो सबके प्रति समभाव रखता है, समानता का भाव रखता है, उसे ही ज्ञानी कहा गया है। इसी के साथ हमारे इस पाठ के प्रश्न उत्तर समाप्त होते हैं। अब एक और नए पाठ के साथ मिलेंगे हमारी नई वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।